जीएसटी का रिफंड कैसे मिलता है दोस्तों? अक्सर मेरे दोस्त मुझे फ़ोन करते हैं कि यार मैं Amazon पे, Flipkart पे शॉपिंग कर रहा हूँ, पैसे पे कर रहा हूँ, लैपटॉप लिया है, आईफोन लिया है, इसका मुझे जीएसटी का रिफंड मिल जाएगा क्या? जब कोई व्यक्ति बिजनेस स्टार्ट करता है, रेंट एग्रीमेंट बनवाता है, माल खरीदने जाता है, वहाँ जीएसटी पे करता है, वहाँ मुझसे पूछता है कि सर मैं अठारह परसेंट जीएसटी पे कर रहा हूँ एडिशनल, इसका मुझे रिफंड कैसे मिलेगा? मेरे पास से फालतू पैसा जा रहा है, पचास हज़ार रुपये का रेंट है, अट्ठारह परसेंट जीएसटी नौ हज़ार रुपये और पे कर रहा हूँ, टोटल पे कर रहा हूँ फिफ्टी नाइन थाउजेंड। अब इसका क्या होगा? आज की वीडियो उसी के ऊपर है कि किस किस केस में एक Salary क्लास को रिफंड मिल सकता है क्या, जो लोग Amazon, Flipkart या ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, और जो बिजनेसमैन है वो जीएसटी जब पे करता है उसका क्या होता है। बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, पूरी वीडियो उसी के ऊपर है, लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आपको पता है प्रैक्टिकल वीडियो होती है मेरी। सबसे पहले अगर आपको रिफंड चाहिए, चाहे कोई भी केस हो, आपको जीएसटी का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। जैसे इनकम टैक्स का रिफंड लेना है, इनकम टैक्स पोर्टल पर रजिस्टर्ड होता हूँ और इनकम टैक्स रिटर्न भरनी पड़ती है, ऐसी जीएसटी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। जीएसटी रजिस्ट्रेशन करा के जीएसटी की रिटर्न भरनी पड़ेगी, तभी आपको रिफंड मिलेगा। पहला केस एक्सपोर्ट सर्विस, उसे बोलते हैं हम जीरो रेटेड सप्लाई, जीएसटी में बोलते हैं एक्सपोर्ट। यानी कि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं यूएस, कनाडा, पता नहीं कहाँ का अपनी सर्विस देता हूँ, यानी कि इंडिया से बाहर सर्विस देता हूँ। या कोई आदमी बीपीओ खोल रहा है, आरपीओ खोल रहा है, कॉल सेंटर खोल रहा है, कोई भी आप सर्विस दे रहे हो या माल बेच रहे हो इंडिया से बाहर, उस केस में जो भी आप जीएसटी पे करोगे आपको उसका रिफंड मिल जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैंने अमेरिका में पाँच लाख का बिल भेजा, अब वो जीएसटी तो आएगा नहीं, ये मेरी एक्सपोर्ट की सर्विस है, पाँच लाख मैंने दिया है। अब यहाँ पे मैं रेंट पे कर रहा हूँ पचास हज़ार का अपने ऑफिस का, एग्जाम्पल के लिए पचास हज़ार पे जो बंदा है, जो मेरा लैंडलॉर्ड है, वो मेरे से नौ हज़ार रुपये जीएसटी भी ले रहा है, अठारह परसेंट। अब मैं उसे पे कर रहा हूँ फिफ्टी नाइन थाउजेंड, यहाँ पे मैं एक्सपोर्ट की सर्विस कर रहा हूँ, तो मैं ये नौ हज़ार रुपये का रिफंड ले सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। सरकार चाहती है जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, पैसा ला रहे हैं, उन पे एडिशनल भार ना हो, वरना मेरी कॉस्टिंग क्या हो जाती फिफ्टी नाइन थाउजेंड की। यहाँ पे मैं जितना भी मेरा जीएसटी पे कर रहा हूँ, मैं कहीं भी पे कर रहा हूँ, एक्सपोर्ट के केस में call centre, RPO, BPO, CA की सर्विस कोई भी है, माल भेज रहे हो आप बाहर, हो सकता है मैं माल भी भेजता हूँ, मैं सेल करता हूँ प्रोडक्ट्स को, आईटी के प्रोडक्ट्स बेचता हूँ, सॉफ्टवेयर बेचता हूँ, और मेरे पास पीछे इनपुट भी हो, मैं रेंट पे कर रहा हूँ, लोगों की सर्विस ले रहा हूँ, कंसल्टेंसी के बिल आ रहे हैं, उस पर जीएसटी लग रहा है, सारा का सारा जो भी जीएसटी का होगा इनपुट वो मुझे रिफंड मिल जाएगा। पहला केस जीरो रेटेड सप्लाई, जिसे हम कहते हैं एक्सपोर्ट या एसईजेड सप्लाई होती है। पहला केस समझ में आ गया। दूसरा रिफंड का केस बनता है अनयूटिलाइज इनपुट टैक्स क्रेडिट, यानी कि जब मैं प्रोडक्ट ले रहा हूं बनाने के लिए उस पर तो रेट ज़्यादा है, और जब मैं बेच रहा हूं उसके ऊपर रेट है बहुत कम। एग्जाम्पल के लिए मैंने एक प्रोडक्ट खरीदा एक लाख रुपए का बेचने के लिए, उसके ऊपर जीएसटी पे करा मैंने अठारह परसेंट, अट्ठारह हज़ार, यानी कि मैंने एक लाख अट्ठारह हज़ार पे कर दिया।
यहाँ पे मैंने अठारह जीएसटी पे कर दिया। जब मैं इसे बेचने चला, मैंने इसको बेचा डेढ़ लाख रुपए का, एग्जाम्पल के लिए। डेढ़ लाख पर मेरे जो प्रोडक्ट था वो पाँच परसेंट ही था जीएसटी का, जो भी मैंने बेचा फाइनल। बहुत सारे केस ऐसे हैं। अब डेढ़ लाख पे पंद्रह पंजे पचहत्तर, यानी कि साढ़े सात हज़ार रुपये का जीएसटी मैंने पे करा। अगर मैं कैलकुलेशन लगाऊँ रफली एक, पंद्रह पंजे पचहत्तर, पचहत्तर साढ़े सात हज़ार रुपये का जीएसटी पे करा। अब यहाँ पे तो मैं जीएसटी पे कर रहा हूँ अठारह हज़ार का, लेकिन मैं यहाँ पे चार्ज कर रहा हूँ सेवन पॉइंट फाइव थाउजेंड। तो ऐसे तो ज़िंदगी भर मेरा इनपुट इकट्ठा होता रहेगा, क्योंकि मेरा प्रोडक्ट जो है आउटपुट वही सस्ता है। तो यहाँ जो डिफरेंस होगा ना अट्ठारह हज़ार माइनस साढ़े सात हज़ार, वो आपको रिफंड मिल जाएगा। ये आपको माइनस करके यहाँ रिफंड आपको मिल जाएगा। तो ये जो अमाउंट आएगा उसका भी आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। कुछ कंडीशंस हैं, फॉर्म भरना पड़ता है, सारे अपने बिल लगाने पड़ेंगे, बताना पड़ेगा। इसे हम बोलते हैं रिफंड लेना अनयूटिलाइज इनपुट टैक्स क्रेडिट का, इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर की वजह से रिफंड आया। यानी कि मेरा जो इनपुट था वो ज़्यादा जीएसटी पे कर रहा हूँ और जो मैं चार्ज कर रहा हूँ वो मैं कम चार्ज कर रहा हूँ। बहुत सारे ऐसे केस इंडिया में अभी भी हैं जहाँ पर मेरा इनपुट ज़्यादा है और आउटपुट का रेट कम है। तो दो केस आपके ये हो गए दोस्तों, इस केस में भी आपको रिफंड मिल जाएगा। बहुत दिलाया मैंने। तीसरा, हो सकता है आप पहले केस में भी ना आए हो, आप एक्सपोर्ट की सर्विस भी नहीं दे रहे हो, आपका दूसरा केस भी ना हो कि भैया आपका आउटपुट इनपुट दोनों रेट बराबर है, तो क्या होगा, जो मेरे बिजनेसमैन हैं उन्होंने रेंट पे पे कर दिया, मटेरियल परचेज करा, जूता मान लीजिए, जूता ले लेता हूँ मैं, जूते पे अठारह परसेंट खरीदने पे भी है देने पे भी। अब क्या होगा उस केस में, रेंट पे किसी पे जीएसटी पे करा, अब क्या होगा, अब एग्जांपल देता हूँ मैं, तो क्या होगा, आपको सेटअप होगा दोस्तों आउटपुट से, कभी भी उस केस में रिफंड नहीं मिलते। यानी कि रिफंड का और अनयूटिलाइज इनपुट टैक्स क्रेडिट का जो रिफंड मिलता है दो केस के अंदर सिर्फ वही मिलेगा, बाकी तीसरे केसों में आपका सेट ऑफ हो जाएगा। सेट ऑफ का मतलब भी रिफंड मिलना है। कैसे बताता हूँ, पिछले एग्जाम्पल में मैंने एक लाख रुपए का खर्च किया था, मान लेता हूँ जूता था वो, अट्ठारह हज़ार मैंने जीएसटी पे कर दिया इसके ऊपर, अट्ठारह परसेंट है। अब मैं इसको बेच रहा हूँ दो लाख में जूतों को, दो लाख पे मैं छत्तीस हज़ार का जीएसटी पे करूँगा, चार्ज करूँगा। अब क्या मुझे यहाँ छत्तीस हज़ार पे करने हैं? नहीं, मैं पहले अट्ठारह हज़ार पे कर चुका हूँ, छत्तीस हज़ार पे करने थे तो मैं नेट पे करूँगा अट्ठारह हज़ार। तो कायदे से आपने पैसे लिए छत्तीस हज़ार किसी से और सरकार को पे करे अट्ठारह हज़ार, तो आपने इनडायरेक्ट वे में अट्ठारह हज़ार रुपये का रिफंड अपने अकाउंट में ले लिया है, क्या मैं कहूँ सेट ऑफ कर लिया है। तो जो आप पे करते हो किसी को भी जीएसटी रेंट पे पे करते हो या अपने प्रोडक्ट पर, वो आगे आपका सेट ऑफ हो जाएगा, यानी कि इनडायरेक्ट वे में आपको रिफंड ही मिला है, लेकिन बैंक अकाउंट में ना आके डायरेक्ट वे में आपने अपने आउटपुट से सेट ऑफ कर लिया। और मैं तो कहूँगा आपके बैंक अकाउंट में तो आया है, ये जो छत्तीस हज़ार रुपये आपकी सेल करी है आपने दो लाख पे छत्तीस हज़ार लिया है जीएसटी, या आपके बैंक अकाउंट में तो आया है। अट्ठारह हज़ार आपने पे कर दिए, अट्ठारह सरकार को पे कर दिए, तो आपके पास से अपनी जेब से एक रुपया भी नहीं गया। जो आपने ये पे करा है ये भी आपने किसी से लेके ही पे करा है। तो जो लोग कहते हैं मैंने जीएसटी पे कर दिया है मुझे रिफंड क्यों नहीं मिलेगा, रिफंड कब मिलेगा, ये केस है। अब कंक्लूजन क्या है ये बता देता हूँ। तीन केस हो गए। कंक्लूजन में क्या हो गया दोस्तों, एक तो आपके पास जीएसटी का रजिस्ट्रेशन हो, आपका प्रोडक्ट बिजनेस यूज़ के लिए हो, ये भी ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है आप Salary क्लास हो, आपने जीएसटी का रजिस्ट्रेशन ले लिया है, आप उसमें इनपुट लेके रिफंड लिए जा रहे हो, वो पॉसिबल नहीं है। आपको उसका बिजनेस करना पड़ेगा उस प्रोडक्ट का जिसका आप रिफंड ले रहे हो। एक्सपोर्ट का केस होगा तो ही रिफंड मिलेगा, वरना सेट ऑफ होगा आउटपुट से। आउटपुट से मतलब जब आप माल बेचोगे आप भी जीएसटी चार्ज करोगे तो नेट जीएसटी से मैंने यहाँ बताया पे करते हो। टाइम लिमिट कितनी है रिफंड लेना है तो, अगर आपको लगता है आपका केस पहले फर्स्ट या सेकंड में कवर भी हो रहा है, दो साल का टाइम होता है रेलिवेंट डेट से। ये रेलिवेंट डेट क्या होती है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहाँ से आप रेलिवेंट डेट ले लेना। मिनिमम रिफंड कम से कम हज़ार रुपये का आपको क्लेम करना पड़ेगा, मैक्सिमम करोड़ों खरबों भगवान करे बहुत सारे रिफंड है। इनपुट का रिफंड कैपिटल गुड्स पे नहीं होता दोस्तों, ये ध्यान रख रहे हैं, सिर्फ सेट ऑफ मिलेगा। मान लीजिए मैं एक्सपोर्ट की सर्विस दे रहा हूँ यूएस, कनाडा, यूके में, मैं अपने ऑफिस के लिए कंप्यूटर ले रहा हूँ, लैपटॉप ले रहा हूँ, उस पर भी इनपुट आएगा तो मुझे उसका सेट ऑफ मिलेगा, मुझे उसका रिफंड नहीं मिलेगा, सेट ऑफ मिलेगा। यानी कि कैपिटल गुड्स का रिफंड कहीं पे भी जीएसटी में अलाउ नहीं है। मेरी राय तो दोस्तों ये है कि कम से कम Salary क्लास को जीएसटी का रिफंड देना चाहिए। वो मेन इनकम टैक्स भी पे करते हैं और बेचारे जीएसटी पे करते हैं, इनडायरेक्ट वे में जहाँ भी जाते हैं जीएसटी पे तो करते ही हैं। और बिजनेसमैन तो कुछ ना कुछ करके जुगाड़ करके अपना इनकम टैक्स भी बचा लेता है और जीएसटी भी कहीं ना कहीं कुछ करके बचा ही लेता है। ये मैं जानता हूँ क्योंकि मैं खुद चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, लोगों का ऑडिट भी करता हूँ। तो कुछ रियायत Salary वालों को देनी चाहिए। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इंडिया का इकलौता प्रैक्टिकल चैनल है दोस्तों ये। और जितना हो सके इसको शेयर कीजिएगा। हम डेली बेसिस पे जीएसटी पे करते हैं, लेकिन हमें पता नहीं है कि उस जीएसटी का करना क्या है। बिजनेसमैन परेशान होते हैं कि मैं सब जगह जीएसटी पे कर रहा हूँ, इसका मुझे रिफंड मिलेगा या मैं जीएसटी से सेट ऑफ करूँगा, और सेट ऑफ करूँगा तो सेट ऑफ कैसे होगा और कब होगा। बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, फेसबुक व्हाट्सअप सर्कल में अपने जरूर शेयर करें। जल्द मिलूंगा अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।